भारतीय मजदूर संघ जिला पंचकुला ने संघ की हरियाणा की कार्यकारिणी का जिला पंचकुला को प्रतिनिधित्व दिए जाने पर आभार जताया। भारतीय मजदूर संघ जिला पंचकुला हरियाणा मजदूर संघ की नवनियुक्त समस्त कार्यकारिणी को हार्दिक शुभकामनाएं व बधाई प्रेषित करती है और कहा कि वह क्षेत्र व अखिल भारतीय अधिकारियों का आभार प्रकट करती है कि उन्होंने प्रदेश कार्यकारिणी में पंचकुला को नरेश बालू उपाध्यक्ष के रूप में प्रतिनिधित्व दिया है। उन्होंने कहा कि नरेश बालू पूर्व में अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ हरियाणा के अध्यक्ष रह चुके हैं। वे भारतीय मजदूर संघ के कर्मठ कार्यकर्ता हैं। भारतीय मजदूर संघ जिला पंचकुला के जिला मंत्री ब्रह्म प्रकाश ने मंगलवार को बताया कि भारतीय मजदूर संघ हरियाणा का त्रिवार्षिक अधिवेशन का समापन हुआ था। अधिवेशन की अध्यक्षता प्रांत के अध्यक्ष अशोक कुमार ने की थी। वह अधिवेशन में विशेष अतिथि के रूप में भारतीय मजदूर संघ के अखिल भारतीय महामंत्री रविंद्र हिमते व अखिल भारतीय वित्त सचिव श्रवण कुमार राठौर उपस्थित रहे थे। इस अधिवेशन में हरियाणा प्रांत से सैकड़ों प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, जिसमें पंचकुला से जिलाध्यक्ष कृष्ण कटारिया व जिला मंत्री ब्रह्म प्रकाश के नेतृत्व में 18 प्रतिनिधि शामिल हुए थे, जिसमें कई मांगों को भी उठाया गया था। इस अधिवेशन के अंत में प्रदेश की नई कार्यकारिणी का भी गठन किया गया था, जिसमें अध्यक्ष अशोक कुमार, उपाध्यक्ष नरेश बालू, उपाध्यक्ष बहन छोटा गहलावत, वीरेंद्र कुमार, महामंत्री हवा सिंह महला, प्रांत कोषाध्यक्ष संदीप यादव, प्रांत मंत्री जितेंद्र देवीलाल, हवा सिंह तंवर मधुवाला को अगले तीन साल के लिए दायित्व दिया गया था। इसके लिए भारतीय मजदूर संघ जिला पंचकुला के जिला मंत्री ब्रह्म प्रकाश ने बताया कि जिला पंचकुला को भी प्रतिनिधित्व दिए जाने पर संघ आभार प्रकट करती है।